नमस्कार दोस्तों, विदानसभा चुनाओ के अपडेट में लगातार हम बने हुए हैं, आपको बतादें कि भीम विदानसभा के नो राउंड पूरे हो चुके हैं, जहाँ पर अब तक आपको बतादें कि कॉंग्रेस के प्रत्यासी सुदर्शन सिंग रावत को 24,139 वोट मि हैं, यहाँ पर भीम विदानसभा में भाजपा के प्रत्यासी हरी सिंग रावत आगे बड़त बनाए हुए हैं, इसी तरह रासमन्द विदानसभा में भी नो राउंड पूरे हो चुके हैं, जहाँ पर भी भाजपा की प्रत्यासी दिप्ती महिस्वरी को 41,483 वोट से बड बनाए हुए हैं, कॉंग्रेस की प्रत्यासी नायन सिंग भाटी 25,655 वोट पर हैं, जबकि निर्दली प्रत्यासी जो की बेट के साथ मेदान में हैं, दिनेश बड़ला उन्हें 8,769 वोट मिले हैं, इसी तरह कुंबलगट विदानसभा की बात करें, जहाँ पर 8 राउंड पूरे हो चुके हैं, यहाँ पर भाजबा के प्रत्यासी शुरेंदर सिंग राठोड 28,660 वोट से आगे हैं, जबकि कॉंग्रेस के प्रत्यासी योगेंदर सिंग परमार 14,553 वोट पर हैं, और इसी तरह निर्दली प्रत्यासी निरज रानावत 235 वोट अब तक उन्हें 8 राउंड तक मिले हैं, अगर इसी तरह नाथोजबारा विदानसवा की बात करें, जहां पर 4 राउंड पूरे हुए हैं, और इस 4 राउंड तक कॉंग्रेस के प्रत्यासी रोक्र सिपी जोशी को 15,104 वोट मिले हैं, और भाजबा के प्रत्यासी विस्वरा सिंग मेवार को 17 11101 वोट मिले हैं, इस तरह नाथोजबारा विदानसवा, प्रासमत विदानसवा, कुंबलगड और भी चारों ही विदानसवा में भाजबा प्रत्यासी बड़त बनाये हुए हैं, यह मुक्री रूप से, और अभी अभी आप देख सकते हैं, नाथोजबारा विदानसवा का पांचवा राउंड भी आ चुका हैं, पांचवा राउंड में भी भाजबा के प्रत्यासी विदानसवारा सिंग मेवार 21,705 वोट से आगे हैं, जबकि जो कॉंग्रेस के प्रत्यासी डॉक्र सिपी जोसी हैं, उन्हें कुल 19,790 वोट मिले हैं, इस तरह लगबग यूं द राजसमन्द और भीम विदानसवाओं में 9,805 वोट पूरे हो चुके हैं, नातु द्वारा विदानसवा में 5 राउंड हुए हैं, जबकि पुंबलगड में 8 राउंड के परिणाम अब तक के यह आये हैं, और इसके तहित राजसमन्द जीले की 7 विदानसवाओं में दमारुती नंदन ग्रैंड में भोजन की स्वादिष्ट थाली अब सिर्फ 290 रुपए में श्रिनाची की नगरी नाथद्वारा में इस सुनहरे अवसर का आनंद अवश्य उठाएं। झाली नाथद्वाद प्राएं।